नमस्कार दोस्तों, Bharat ek soch देख रहे हैं आप। दोस्तों, सबसे पहले आपको एक वीडियो क्लिप हम आपको दिखाने जा रहे हैं। वो वीडियो क्लिप अयोध्या की बताई जा रही है, जहां पर योगी सरकार के मंत्री सूर्य प्रताप शाही पहुंचे हुए थे और उनके पहुंचने के बाद क्या कुछ हुआ जरा वो देखिए। उसके बाद हम इस वीडियो के पीछे की पूरी कहानी आपको बताने और समझाने जा रहे हैं। वो वीडियो देखिए।
क्यों छात्रों से आपने वार्ता नहीं की, क्या कारण है?
तो ये वीडियो देखा आपने दोस्तों, ये वीडियो अयोध्या का है और जहां पर सूर्य प्रताप शाही पहुंचे हुए थे। आखिर क्यों इनका इतना विरोध किया जा रहा है, आखिर क्यों यहां पर नारेबाजी की जा रही है, ये जो नारे लगा रहे हैं वो लोग कौन हैं और क्यों इतना गुस्से में दिखाई दे रहे हैं मंत्री जी के खिलाफ, ये सब हम आपको बताने जा रहे हैं। दरअसल दोस्तों, अयोध्या पहुंचे योगी सरकार में मंत्री, जिनका छात्रों ने जमकर विरोध किया। जो जो यहाँ पर नारेबाजी कर रहे थे, विरोध कर रहे थे, वो छात्र बताए जा रहे हैं। मंत्री सूर्य प्रताप शाही की गाड़ी के सामने आकर छात्रों ने मुर्दाबाद के नारे तक लगाए। और खास बात यह है दोस्तों कि ये जो छात्र हैं वो एबीवीपी संगठन से जुड़े हुए हैं और bjp सरकार के ही मंत्री के खिलाफ नारेबाजी करते हुए दिखाई दे रहे हैं। दोस्तों, दरअसल कृषि मंत्री सूर्य प्रताप शाही अयोध्या में एक कार्यक्रम में शिरकत करने के लिए पहुंचे हुए थे। उसी दौरान कुछ छात्र मंत्री जी की कार के सामने प्रदर्शन करने लगे। दरअसल यूनिवर्सिटी प्रशासन की ओर से आठ छात्रों के खिलाफ कार्रवाई की गई थी और उसी का विरोध कर रहे थे यहाँ पर छात्र और उसकी उसकी गुहार लगा रहे थे एबीवीपी के छात्र और मंत्री जी के सामने पहुंचे हुए थे इसकी गुहार लगाने के लिए। एबीवीपी कार्यकर्ताओं ने प्रदर्शन करते हुए जमकर नारेबाजी की और जमकर हो हल्ला किया। क्यों? क्योंकि मंत्री जी उनकी बात नहीं सुन रहे थे। एक एक शख्स जो है वहां पर मंत्री जी से कह भी रहा है कि मंत्री जी आपने छात्रों से वार्ता क्यों नहीं की। और उसके बाद आप देखिएगा कि किस तरह से गाड़ी के सामने इकट्ठा हुए जो छात्र थे उनको पुलिस वाले किस तरह से घसीट घसीट कर धक्का दे देकर आगे से हटा रहे हैं। एक बार जरा फिर से देखिए वो वीडियो और सुनिएगा कि छात्र किस तरह से कह रहे हैं कि मंत्री जी आपने छात्रों से वार्ता क्यों नहीं की। सुनिए।
क्यों छात्रों से आपने वार्ता नहीं की, क्या कारण है?
तो देखा दोस्तों आपने इस वीडियो में किस तरह से छात्रों को घसीटा जा रहा है, पुलिस वालों की तरफ से हटाया जा रहा है, किस तरह से मंत्री जी से गुहार लगाने की कोशिश की जा रही है। दरअसल दोस्तों आ, आ, पुलिस वालों ने यहाँ पर आ, लोगों को हटाया, छात्रों को हटाया और आ, तीन सूत्रीय मांगे ऐसी थी, तीन सूत्रीय मांगे ऐसी थी जिसका ज्ञापन देने के लिए छात्र इकट्ठा हुए थे मंत्री जी के सामने, प्रदेश के कृषि मंत्री सूर्य प्रताप शाही के सामने, लेकिन उन्होंने वो ज्ञापन स्वीकार नहीं किया, ज्ञापन नहीं लिया। और खबर ये भी निकलकर सामने आ रही है कि छात्रों से मंत्री जी ने किसी तरह की कोई बातचीत भी नहीं की।
जिसके बाद छात्र और ज़्यादा नाराज हो गए और जमकर मुर्दाबाद के नारे तक लगाने लगे। यूनिवर्सिटी प्रशासन के खिलाफ, सरकार के खिलाफ, वहां पर मंत्री जी थे उनके खिलाफ नारेबाजी शुरू हो गई। मंत्री जी से गुहार लगाने के लिए आए थे छात्र की तीन सूत्रीय मांगे हैं, इसका ज्ञापन ले लीजिए। मंत्री जी ने ना ज्ञापन लिया, ना ही उनकी बात सुनी, ना ही उनसे किसी तरह की कोई वार्ता की। ये बात निकलकर सामने आ रही है। छात्र अपनी मांगों का ज्ञापन लेकर जब कृषि मंत्री के पास पहुंचे तब उन्होंने छात्रों से बात करने के बजाय विश्वविद्यालय परिसर से बाहर जाने की राह पकड़ ली। उन्होंने बात नहीं की और सीधे अपनी गाड़ी में बैठकर आगे निकल गए। तो दोस्तों, एक तरफ पेपर लीक का मुद्दा पूरे देश में छाया हुआ है, सड़क से लेकर संसद तक का ये मुद्दा गूंज रहा है। छात्रों में बेहद नाराजगी है, विपक्ष पूरी तरह से हावी है। rahul gandhi हों, akhilesh yadav हों या फिर तमाम विपक्षी दल के नेता हों जो पेपर लीक के मामले को लेकर सरकार पर हमलावर हैं। वहीं uttar pradesh सरकार के मंत्री छात्रों की बात नहीं सुन रहे हैं, वो गुहार लगाने आ रहे हैं, उनसे बातचीत नहीं कर रहे हैं, वो ज्ञापन दे रहे हैं, उनसे बातचीत नहीं कर रहे हैं। आठ छात्र ऐसे हैं जिनको यूनिवर्सिटी प्रशासन ने जिनके खिलाफ कार्रवाई की है, उन उस कार्रवाई के खिलाफ वो अपनी बात रखना चाह रहे थे, लेकिन मंत्री जी नहीं सुने। सूर्य प्रताप शाही अपनी गाड़ी में बैठे और वहां से निकल गए। देखिए, दो बातें निकलकर सामने आई हैं। एक तो ये कि छात्रों में, पूरे देश में जो छात्र हैं पेपर लीक के मामले में उन, उनका गुस्सा बहुत ज़्यादा हाई है, बहुत ज़्यादा गुस्से में है। और दूसरी तरफ जब छात्र जो, जो अपनी मांगों को लेकर बातचीत करना चाह रहे हैं तो मंत्री uttar pradesh के उनकी बात नहीं सुन रहे हैं। ये तमाम चीज़ें निकलकर दोस्तों आ रही हैं। आगे आने वाले वक्त में दिक्कतें और भी ज़्यादा पैदा हो सकती हैं भारतीय जनता पार्टी के लिए, क्योंकि छात्रों का गुस्सा अब और भी ज़्यादा आगे बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन ये जो वीडियो निकलकर सामने आया है वो अपने आप में बहुत कुछ कह रहा है। छात्रों को घसीट घसीट कर वहां से निकाला जा रहा है। छात्र वीडियो बना रहे हैं और बातचीत करने की पहल कर रहे हैं, लेकिन उनसे बातचीत कर नहीं कर रहे हैं मंत्री जी, और वहां से बैठकर निकल जाते हैं। उसके बाद छात्र नारे लगाते हैं। अयोध्या की धरती पर जहां पर भारतीय जनता पार्टी को हार का सामना करना पड़ा, और उसी धरती पर एक बार फिर से uttar pradesh सरकार के मंत्री सूर्य प्रताप शाही को यहां पर विरोध भी झेलना पड़ा है। आने वाले वक्त में ये अच्छे संकेत नहीं दिखाई दे रहे हैं bjp के लिए। बहुत शुक्रिया दोस्तों।